नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका दादी मा के घरेलू नुसके, जो हर महिला के लिए बेहत फायदेमंद है नमबर एक, सुबा के समय थोड़ी धूप लेने से शरीर और दिमाग को बहुत फायदा मिलता है नमबर दो, किन्नू खाने से चेहरे का रंग साफ होता है और चेहरे पर निखार आता है नमबर तीन, अगर आपको मोटापे से बचना है और वजन कम करना है तो पराठे खाना छोड़ दें नमबर चार, अगर आप अपने गुर्दों को ठीक रखना चाहते हैं तो रोजाना रात को सोने से पहले पेशाप करके सोएं नमबर पाट, मेधी की सबजी बना कर खाने से कमरदर्द दूर हो जाता है नमबर चे, हाथों से कपड़े धोने से डिप्रेशन दूर होता है नमबर साथ, अगर नीन में खराठे आते हूं तो सरसों के तेल की एक दो भून नाक में डालें इससे खराठे नहीं आएंगे नमबर आठ, अजवाइन को हलका गर्म करके, चिशू पेपर में लपेट कर सूहें, इससे सिरदर्द दूर हो जाएगा नमबर नो, किश्मिश खाने से ठकावट दूर हो जाती है नमबर दस, कभी भी केले के साथ लस्सी ना पियें, इससे पेट में दर्द होने लगता है नमबर ग्यारा, नौनवेज खाने के बाद दूद का सेवन बिलकुल ना करें, ये शरीर के लिए नुकसान दायक होता है नमबर बारा, जिन लोगों को भूलने की दिक्कत है, वे दालचीनी का सेवन करें नमबर तेरा, दूद में शहद मिला कर पीने से दिमाग ताकतवर बनता है और नजर तेज हो जाती है नमबर चौदा, खाना खाते समय, कच्चा प्यास खाने से दिल की धड़कन बेहतर रहती है नमबर पंदरा, चने और खस-खस की फकी बना कर रोजाना खाएं, इससे आपका दिमाग तेज होगा नमबर सोला, शकरकंदी फेपणों को ताकतवर बनाती है नमबर सत्रा, एलोवीरा जैल में थोड़ी सी हल्दी मिलाकर चेहरे पर लगाने से दाग धब्बे दूर हो जाते हैं नमबर अठारा, उदीने की चटनी बनाकर खाने से शरीर में थकावट नहीं होती और भूग भी बढ़ जाती है नमबर उन्निस, नाखूनों को समय पर काटने से सुस्ती नहीं होती नमबर बीस, अगर आपके दिमाग में कमजोरी महसूस होती हो तो बादाम के तेल से मालिश करें इससे दिमाग को ताकत मिलती है 21. कच्चा शल्जम खाने से दिमाग और नजर तेज होती है 22. अगर पेट की दिक्कत हो तो पूदीने के पत्ते चवाएं 23. अगर आपको शरीर में कमजोरी महसूस होने लगें तो दूद में एक दो खजूर डाल कर सेवन करें 24. ज्यादा सोचते रहने से दिमाग कमजोर हो जाता है इस वीडियो का मकसद सिर्फ जानकारी देना है स्वास्त से जुड़ी, सला या जाच के लिए किसी पेशेवर डॉक्टर से बात करें उमीद है आपको हमारे द्वारा दी गई जानकारी पसंद आई होगी अगर पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें और बने रहें मेरे साथ वीडियो देखने के लिए धन्यवाद थैंक्स पो वाचिंग